फेस पर क्रीम सब लगाते हैं लेकिन फेस पर क्रीम लगाने से पहले यदि आप इस चीज को अपने फेस पर लगा लेते हैं फिर इसके बाद आप क्रीम अपने फेस पर लगाते हैं तो आपका फेस ब्यूटिफल नहीं डवल ब्यूटिफल देखेगा लेकिन उस चीज को नफेह ज़रूरी है कि आखिर आपको अपने फेस पर लगाना क्या है सब कुछ बतागाँ वीडियो ज़रूर पूरा देखना नहीं तो फिर आप बहुत कुछ मिस कर जाएंगे डार्क स्किन वाले लड़का लड़की सोचते हैं मैं अपने फेस पर कुछ भी लगा लो लेकिन मेरा फेस ब्यूटिफल नहीं देखता मैं कुछ भी करनू लेकिन उनका यह सोचना घलत है और व्राइट स्किन वाले लड़का लड़की ये सोचते हैं मैं भी अपनी स्किन पर कुछ भी लगा लूँ लेकिन मेरा फेस ब्यूटिफल नहीं देखता क्योंकि मेरे फेस पर फिम पल से दान धब्बे देखते हैं इसलिए मेरा face beautiful नहीं देखता मैं क्या करूँ तो फिर आखिर आपको करना क्या है सबसे पहले आपको जाता पानी से और मल पानी से आपको अपना face clean करना है और आगे मैं बता देता हूं उसके पहले आप एक like कर दीजे वीडियो को सिर्फ एक like और नए है तो subscribe भी कर लेना चै लिए और जितना आपने face face निकाला है उतनी ही मात्रा में आपको aloe vera cell निकालनी है अब आप सोच रहे होंगे यह तो मुझे पता है लेकिन आगे आप बहुत कुछ मिस करने वाले हैं बहुत ही अच्छी remedy में आपको आगे बताने वाला हूं जितना आपने face face निकाला है उत एक मिनिट बाद ही आपको नॉर्मल पानी से अपना चेरा धो लेना है किलीन कर लेना है फिर फ्रेंड्स आपकी स्कीन face की जब सूख जाए फिर इसके बाद अब आपको क्या करना यह बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट थे इसको तो ध्यान से सुनते रहना अब आपको रैड रोज बाटर की केबल चार से पांच ट्रॉफ लेनी है और आप हांक की छोटी बाली अंगली से पूरे face पर लगा लें लेकिन ना तो आपको अपने face पर मसाज़ करने है और ना ही हां से इसको मलना है बेस की स्कीन फिर सूख जाए उसके बाद आप क्रीम लगाईए मेरा यकिन करना आपका face double beautiful देखेगा आप आज ऐसा करके देखलो आपको यकीन हो जाएगा